ओम शांति। आज 5 जून 2023 है। आज की साकार मुरली में बाबा ने बच्चों को सुदर्शन चक्रधारी स्वमान से याद किया। रोज़ बाबा हमें मीठे बच्चे कहते हैं, रोज़ बाबा हमें नए नए टाइटल्स, नए नए स्वमान देते हैं और ये भी कहते हैं कि जो बाबा के टाइटल्स हैं, जो हमने ही भक्ति मार्ग में इतने सारे रख दिए हैं, वो सारे ही उन सबके हम मास्टर हैं, तो वो सारे ही हमारे भी टाइटल्स हैं। तो इतने सारे टाइटल्स वाली आत्माएं, इतने सारे स्वमान वाली आत्माओं को अब क्या करना है, आइए जानते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare से। जैसे आजकल की दुनिया में भी मान से स्वमान मिलता है, कोई प्रेसिडेंट होता है तो उनका मान बड़ा होने के कारण सम्मान भी ऐसा मिलता है। ऐसे आप बच्चे भी स्वमान से ही विश्व का महाराजन बनेंगे और इस स्वमान के कारण विश्व सम्मान देगी। तो सिर्फ अपने स्वमान में स्थित रहो तो सर्व प्राप्तियां हो जाएंगी। आज विश्व पर्यावरण दिवस भी है। विश्व का पर्यावरण हमें ही बनाना है। ये पर्यावरण केवल प्रकृति नहीं, लेकिन मनुष्य आत्माओं के मनोवृत्ति भी यही पर्यावरण अर्थात वायुमंडल को बनाती है। और ये सेवा करने के कारण ही हमारा टाइटल है विश्व परिवर्तक, विश्व कल्याणकारी। पूरा विश्व जिनको सम्मान दे, ऐसे विश्व महाराजन महारानी हम आत्माएं बनने वाली हैं। उसके लिए आज बाबा ने एक बहुत ही सुंदर विधि, एक बहुत ही सुंदर हमें बात बताई है। जैसे दुनिया के अंदर कोई पोजीशन पे होता है तो पोजीशन के कारण उसको मान मिलता है, उसका सम्मान होता है। लेकिन यहाँ हम पुरुषार्थ कर रहे हैं अपने स्वमान की पोजीशन में बैठने का, और इस स्वमान की पोजीशन से हमें भी विश्व की आत्माएं सम्मान देती हैं और फिर प्रैक्टिकली हमें वो पोजीशन मिलती है। तो स्थूल पोजीशन से दुनिया मान पाती है, लेकिन हम स्वमान से स्थूल पोजीशन पाते हैं विश्व महाराजन, विश्व महारानी की। इसलिए अगर हमें सचमुच में सर्व आत्माओं का सम्मान प्राप्त करना है तो ये सम्मान सर्व आत्माओं का दिल से होना चाहिए, केवल पद या पोजीशन के आधार पे नहीं।
पद और पोजीशन के आधार पे मिला हुआ सम्मान तो हम द्वापर युग से पाते ही आए और वो तो होता भी थोड़े समय का है, लेकिन हमें तो अल्पकाल की नहीं, हमें तो सदा काल की प्राप्ति करनी है, अखंड प्राप्ति करनी है, अटल प्राप्ति करनी है। तो ये अखंड और अटल प्राप्ति तभी हो सकती है जब सारी आत्माएं हृदय से हमें स्वीकारें, हमें सम्मान दें। और सर्व आत्माओं का हृदय से सम्मान प्राप्त करने के लिए हमें सर्व आत्माओं की दिल से सेवा करनी है, सबको सम्मान देना है। तो एक पंथ और कई काज, अपने स्वमान में स्थित रह करके हम स्थूल भविष्य की पोजीशन भी पा सकते हैं और सर्व आत्माओं के दिल का सम्मान भी हम पा सकते हैं। तो इसी विधि को हम अपनाते चलें और आज सारा दिन हर आत्मा को उसी सम्मान की दृष्टि से देखते चलें। ओम शांति।